नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel UPSC IAS exam में। आज हम आपके लिए लेके आए The Hindu एडिटोरियल के एनालिसिस हिंदी के अंदर। आज की तारीख है फिफ्थ मई 2018 शनिवार। मैं हूं Kardam Raval। तो आगे बढ़ते हैं, जो हमारा वीडियो कोर्स लॉन्च होने जा रहा है 13 मई 2018 को, जिसके बारे में हम आपको डिटेल्स देना चाहते हैं कि उसके अंदर आपको history, geography, art and culture, environment, polity, economy, science and technology और इंटरनेशनल रिलेशन कुल मिला के 8 सब्जेक्ट्स के वीडियो lectures मिलेंगे। उसके साथ आपको Material दिया जाएगा, इसके साथ आपको एक रोड मैप दिया जाएगा किस तरह से आप प्रिपरेशन करेंगे तो आप इजीली IAS को क्रैक आउट कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम आपके लिए एक अर्ली बर्ड डिस्काउंट लेके आए हैं। तो वहाँ पे आपको क्या करना है, info at the rate U P S C I S exam के ऊपर आपको अपना नाम, मोबाइल नंबर और लोकेशन भेजना है। तो यहाँ से आपको भेजने के बाद एक मेल आएगा, डायरेक्ट मेल। तो वहां पे मेल के अंदर आपको कोर्स रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन होगी कि ये 8 सब्जेक्ट्स है, उसके 330 प्लस आवर्स के वीडियो lectures आपको दिए जा रहे हैं, Material के साथ में पूरा रोड मैप दिया जा रहा है, day by day daily study plan and strategy यहाँ पे मौजूद है। तो उसके साथ आपको एक प्रमोशनल कोड दिया जाएगा। तो जब आप रजिस्टर कराएंगे कोर्स के लिए तो ये रजिस्ट्रेशन आपको पड़ेगा 4999 रुपीज में प्रमोशनल कोड अप्लाई करने के बाद। तो यहाँ पे ये डिटेल लेने के लिए आप info at the rate U P S C I S exams dot com पर जरूर से जाएं। इसके अलावा अगर आप फ्री मंथली करंट अफेयर प्राप्त करना चाहते हैं तो हमारी जो चैनल यू वेबसाइट है वहां पे आप जा सकते हैं, W W W dot U P S C I S exams dot com पे जाकर आप फ्री मंथली करंट अफेयर्स प्राप्त कर सकते हैं। तो देख लेते हैं कि रोड मैप किस तरह से रहेगा। आज के जो आर्टिकल्स है उसके अंदर हम डिस्कस करने वाले हैं पोस्ट कॉलोनियल रेकनिंग। इसके अलावा कार्ल मार्क्स के ऊपर एक बहुत ही बढ़िया आर्टिकल है, उसके ऊपर हम डिटेल से डिस्कशन करेंगे। एनालिसिस शुरू करने से पहले आपको मिलेगा पिछले एडिटोरियल में पूछे गए क्वेश्चन का आंसर फन फैक्ट के साथ, और एक नया क्वेश्चन हम आपके लिए लेके आएंगे। और अंत में आपको मिलेगी वोकैबुलरी जो आपकी राइटिंग स्किल्स को एनहेंस करने के लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। तो यहाँ पे जो पहला आर्टिकल निकल के आता है अ पोस्ट कॉलोनियल रिकॉग्निंग, तो ये है ब्रिटिशर्स, ये ब्रिटेन के बेस एक आर्टिकल है जहां पे बात हो रही है कि ब्रिटिश में अभी क्या, ब्रिटिश सरकार के अंदर अभी क्या, अ, चेंजेस देखने को मिले हैं और उन्होंने क्या-क्या स्टेप्स लिए हैं इमिग्रेंट्स के ऊपर। इसके अलावा और एक आर्टिकल है जो इस साइट को कनेक्ट करता है, तो हम दोनों आर्टिकल को मिला के एक साथ कम्युनिकेट करेंगे कि इसके अंदर क्या बात हो रही है। दूसरा जो आर्टिकल है वो कार्ल मार्क्स का है, मिस्टर रमीन ने यह आर्टिकल लिखा है। तो ये आर्टिकल काफी डिस्कसेबल है। यहाँ पे कार्ल मार्क्स को किन-किन जगहों पे अप्रिशिएट किया गया है और किन-किन जगहों पे उनके उंगली उठाई गई थी, क्या-क्या ऐसी हिस्ट्री के अंदर घटनाएं हुई, आज उनके बर्थ को 200 साल हो चुके हैं। तो देखते हैं कि यहाँ पे क्या-क्या लिखा है। तो ये आर्टिकल हम डिटेल से डिस्कस करने वाले हैं। यहाँ पे तो मेन लाइन यहाँ पे लिखी गई, to ignore Marx the philosopher is to remain impoverished in a market driven world. तो ये काफी इंपॉर्टेंट पर्सन थे कार्ल मार्क्स, कम्युनलिज्म के जन्मदाता कहा जाता है इनको। तो यहाँ पे देखेंगे कि इनके ऊपर क्या-क्या टॉपिक्स लेके आए हैं राइटर रमीन, तो इसके ऊपर डिटेल से डिस्कशन करने वाले हैं। तीसरा जो आर्टिकल है वो पोल पोजिशनिंग, तो यहाँ पे बात हो रही है कावेरी वाटर रिवर डिस्प्यूट के ऊपर, तो काफी चर्चा हो चुकी है। जो सेंट्रल गवर्नमेंट है उनको बोला गया था कि आप सिक्स वीक्स के अंदर कुछ डिसाइड करें, सिक्स वीक के अंदर डिसाइड नहीं किया तो उसके बाद एक और एडिटोरियल आया था जिसके अंदर हमने डिसाइड डिस्कस किया था कि तीन मई, third of May was the last day, यहाँ पे आपको एक ड्राफ्ट सबमिट करना है कि किस तरह से आपको पॉलिसी फॉर्मुलेट करनी है। लेकिन जो हमारे भारत के प्राइम मिनिस्टर है वो इन चीजों के लिए टाइम नहीं निकाल पा रहे, क्योंकि बारह तारीख को कर्नाटका के अंदर इलेक्शन होने वाले हैं, तो वो प्रचार करने की एक्टिविटी के अंदर इतने ज़्यादा इतने ज़्यादा बिजी है कि लोगों की क्या समस्या है, क्या स्टेट्स क्या तकलीफों से गुजर रहा है, उसके ऊपर उनको ध्यान देने के लिए टाइम नहीं है। तो यूनियन मिनिस्ट्री पूरी की पूरी अभी जी जान से लगी है कर्नाटका के इलेक्शंस को जीतने के लिए। तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा कि भाई आप ऐसा नहीं कर सकते, हम आपके ऊपर हमारी बात को न मानने का आरोप भी लगा सकते हैं और आपको प्रोसिक्यूट भी कर सकते हैं। तो राइटर यहाँ पे हमारे जो भारत के प्राइम मिनिस्टर है और जो यूनियन मिनिस्ट्री है उसके ऊपर लाल आँख करते नजर आ रहे हैं और ये जो पुअर एक्सक्यूज दे रहे हैं कावेरी स्कीम को बनाने के लिए, उसके ऊपर जो भी सिक्स वीक का टाइम पीरियड दिया गया था, उसके बाद दूसरा टाइम पीरियड दिया गया था तीन मई का, तो वहां पे कुछ बात नहीं हुई है। बात शुरू होती है, वर्डिक्ट दिया था फरवरी सोलह दो हज़ार अठारह को सुप्रीम कोर्ट ने, तो यहाँ पे देख सकते हैं आपको डेट दी गई है, लेकिन अब तक कुछ हुआ नहीं है। तो इस आर्टिकल के ऊपर ज्यादा डिस्कशन नहीं करेंगे, बल्कि जितना मैंने कहा उतना ही इतना इस आर्टिकल के अंदर दिया गया है, तो डिटेल से डिस्कशन की इस आर्टिकल में कुछ जरूरत नहीं है। और इसके अलावा जो रेजिंग फेंसेस है, तो यहाँ पे जो विंडरश जनरेशन की जा, का कही जाती है, ब्रिटिश के अंदर आने वाले जो इमिग्रेंट्स है वहाँ पे उन कई लोगों को विंडरश जनरेशन कहा जाता है। तो विंडरश क्या है, यूरोप के अंदर अभी क्या हार्ड हार्ड सिचुएशंस देखने को मिल रही है पॉलिटिक्स के अंदर इमिग्रेशन रिलेटेड, और वहाँ पे जो प्राइम मिनिस्टर है उनको और उनकी पार्टी को पॉलिटिकली भी क्या क्या भुगतना पड़ा है, तो इसके ऊपर हम डिस्कशन जरूर से करने वाले हैं। तो जो दोनों आर्टिकल है, फर्स्ट आर्टिकल ये रेजिंग फेंसेस, दोनों को हम कंबाइन करके इसके ऊपर डिस्कशन करने वाले हैं। तो पहले देख लेते हैं कि पिछले एडिटोरियल में जो हमने आपसे पूछा था directive principle of state policy और फाइव ईयर प्लान्स हमने किन किन कंट्रियों में से लिया है, तो यहाँ पे हम आपके लिए आंसर लेके आए हैं। Directive principle of state policy हमने लिया था आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन जो 1937 में बना था, और उन्होंने भी बोरो किया था स्पेनिश कॉन्स्टिट्यूशन से, तो यहाँ पे हो गया directive principle of state policy. दूसरा जो क्वेश्चन, वही क्वेश्चन के अंदर कनेक्टिविटी में था कि दूसरा जो हमने पूछा था कि फाइव ईयर प्लान हमसे कहाँ से लिए थे, तो जो रशिया यानी कि उससे पहले यूएसएसआर था, तो हमने यूएसएसआर से फाइव ईयर प्लान्स लिए थे। इसके अलावा जो फन फैक्ट है वो फिर से कार्ल मार्क्स के ऊपर लेके आए, क्योंकि आज कार्ल मार्क्स के ऊपर काफी डिस्कसेबल आर्टिकल्स राइटर ने लिखे हैं। तो Karl Marx books Das Kapital is based on economic commentary on capitalism. तो यहाँ पे तीन चीजें कही गई है कि उनके तीन वॉल्यूम्स थे तो the first volume of the book is deals with creation of capital, the second volume of book is deal the process of circulation of capital, जो थर्ड वॉल्यूम था is deal with the process of capital production as the whole which with emphasis provide to surplus revenue and accompanying the theory of profit. तो यहाँ पे तीन वॉल्यूम्स है, तीन वॉल्यूम्स के अंदर कहाँ कहाँ पे क्या बात होती है। एक में बोलते हैं कि कैपिटल कैसे जनरेट करते हैं, दूसरे में बोलते हैं सर्कुलेट कैसे करते हैं उन कैपिटल को, और तीसरे में लास्ट में बोलते हैं the process of capital production, फिर से आप प्रोसेस कैसे बनाएँगे और जो सरप्लस रेवेन्यू आप जनरेट करेंगे तो प्रॉफिट्स की जो थियरी होती है वो किस तरह से कैलकुलेट करनी है, इसके ऊपर ये आर्टिकल है। इसके अलावा जो क्वेश्चन आज हम आपके लिए लेकर आए, who was the founder of modern communalism, अगर आपने ये जवाब सही दिया तो हम आपका आंसर ये फन फैक्ट वाली स्लाइड के अंदर यस्टरडेज आंसर के साथ आपका नाम यहाँ पे डिस्क्लोज करेंगे। तो देखते हैं कि डिटेल से आर्टिकल डिस्कस करने की शुरुआत करते हैं कि क्या है अब पोस्ट कॉलोनियल रेकनिंग। तो ब्रिटेन ने भी क्या-क्या समस्या है इसके ऊपर पहले थोड़ा सा बैकग्राउंड ले लेते हैं। तो पहले के दिनों में क्या हुआ करता था कि जो ब्रिटन, ब्रिटिश लोग थे वो कई वर्ल्ड की कई सारी जगहों पे रूल करते थे। तो उस समय पे मैनेजमेंट उनके हाथ में था, एडमिनिस्ट्रेशन उनके हाथ में था। फिर फोर्टीज से देखा गया कि जब वर्ल्ड वॉर टू हुआ तो वहाँ से उसके बाद वो लोग टेरिटरीज छोड़ छोड़ के वापस अपने देश की ओर बढ़ने लगे। तो उस समय क्या होता था कि वहाँ के लोग को अपने हिसाब से अपनी कंट्री चलानी पड़ती थी। कई जगहों पे राज थे, कई जगहों पे राज नहीं थे, तो कई लोगों को काफी दिक्कतें मिलती थी। इसके अलावा ब्रिटिशर्स चले गए तो वो काफी सारी एम्प्लॉयमेंट्स वहाँ के लोकल, अ, लेबर्स को और वहाँ पे लोकल लोगों को प्रोवाइड करते थे, लेकिन उन लोगों के चले जाने से उनसे लेबर्स वहाँ के एकदम से अनएम्प्लॉयड जैसे हो गए। तो उन लोगों ने सोचा कि इससे अच्छा ये रहेगा कि हम खुद वहाँ चले जाते हैं जहाँ पे ब्रिटिशर्स खुद रहते हैं, हमने उनकी लैंग्वेज सीख ली है, उनकी रहन सहन सीख ली है, इसके अलावा हमें वहाँ पे काम मिलता है। तो फोर्टीज के बाद एक ऐसा सिनारियो देखने को मिला कि जिन जिन जगहों से ब्रिटिशरों ने अपना राज और अपना रूलिंग छोड़ दिया तो वहाँ से लोगों ने ब्रिटेन की ओर मूव करना शुरू कर दिया। तो पहले स्टार्टिंग में तो ब्रिटिशर्स को अच्छा लगता था कि वहाँ से लोग उनको वहाँ पे अपने देश के, उनके देश के अंदर आके काम करना चाहते हैं, लेकिन बाद में एक ऐसा टाइम पीरियड आया कि उनके पास पहले लेबर नहीं थे तो उनको अच्छा लगता था, लेकिन डे बाय डे वहाँ पे पॉपुलेशंस और लेबर ज्यादा होने लगे तो इससे ब्रिटेन को काफी दिक्कतें देखने मिली, देखने को मिली। तो यहाँ पे कैरेबियन जो रीजन था वहाँ पे और साउथ एशिया का जो पार्ट है वहाँ से एक तरह से लोग एक रश आउट कर रहे थे और लोग जा रहे जिस, अ, शिप के अंदर जा रहे थे उस शिप का नाम यहाँ पे आप देख सकते हैं विंडरश। तो विंडरश जो शिप थी वहाँ से काफी सारे लोग, half a billion of people of Caribbean island move to UK in 1940। तो यहाँ पे सब कैरेबियन कंट्रीज से वहाँ की ओर जाने लगे। तो यहाँ पे दूसरी एक बात ये आ रही है कि जो ब्रिटिश गवर्नमेंट है उन लोगों ने अब जो करंट सिचुएशन क्या देखी है कि हम लोगों को ना तो यूएन, यूएन के अंदर रहना है, ना यूरोपियन यूनियन के अंदर रहना है, हमें खुद का अपना एक नया सेगमेंट खड़ा करना है जिसका नाम उन लोगों ने रखना है कॉमनवेल्थ नेशंस, जहाँ पे हम लोग पैसे, पहले राज करते थे और दो अलग कंट्रीज भी इसके अंदर है कॉमनवेल्थ नेशन के लिस्ट के अंदर। तो यहाँ पे हम लोग को एक नई कम्युनिटी डिसाइड करनी है। लेकिन यहाँ पे उन लोगों ने स्ट्रिक्ट रूल्स बना दिए हैं कि उन लोगों को बोला कि भाई 1940 से आप यहाँ पे आए हो तो ठीक है, लेकिन आप हमें सब प्रूफ बताइए कि आप इतने सालों से यहाँ पे रह रहे थे और अपनी रेसिडेंटशिप का और सिटीजनशिप का यहाँ पे हमें प्रूफ दिखाइए। तो ये उन लोगों के लिए काफी, जो इमिग्रेंट्स थे उनके लिए काफी चुनौती भरा काम था। और उनकी जो यूरोपीय, यूरोप के अंदर जो ब्रिटेन की एक इमेज थी कि यूरोप एक बहुत ही ओपन, लिबरल और टॉलरेंट देश है, लेकिन यहाँ पे उनके ऊपर ये चीजें गलत साबित होती नजर आ रही है और उन लोगों से ऐसी इमिग्रेंट से ऐसी डिमांड की गई है। तो विंडरश जनरेशन की अगर बात करें तो यहाँ पे जो कॉमनवेल्थ कैरेबियंस जो लोग आए थे ब्रिटेन को, तो यहाँ पे सेवन, 1973 के अंदर एक, एक लेजिस्लेशन आया था, no longer give them automatic settlement after this date, यानी कि जो 1971 और 1971 के बाद जो लोग आए थे उन लोगों को ऑटोमेटिक सेटलमेंट वहां पे नहीं दिया गया। इसके अलावा काफी सालों तक ब्रिटिश गवर्नमेंट ने अपने यहाँ पे जो पढ़ाई करने के लिए स्टूडेंट्स आते थे अलग-अलग देश से, कॉमनवेल्थ कंट्री से, तो उन लोगों को वापस भेजा और उनके ऊपर एक ऐसे एलिगेशंस लगाए कि ये लोग अपनी इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर क्वालिफिकेशन हासिल करने के लिए यूके आते हैं, लेकिन ये लोग फ्रॉड है, यहाँ से जाने का नाम नहीं ले रहे और यहाँ पे सेटल होने की उम्मीद से आते हैं। तो जो विंडरश जनरेशन था, जो बहुत बड़ी शिप के अंदर काफी सारे लोग आए थे यूके के अंदर कैरेबियन आइलैंड से, तो यहाँ पे जो विंडरश है उनके लिए सबसे बड़ी समस्या अभी खड़ी हो गई है कि 2015 ने भी यूरोपियन गवर्नमेंट ने काफी सीरियन इमिग्रेंट्स को वहां पे अपनी टेरिटरी में एंटर करने से रोका था। और अभी क्या हो रहा है, जो कैरेबियन लोग आए थे 1940 से काफी टाइम हो गया, एक तो बोल सकते हैं कि 2-3 जनरेशन चेंज आउट हो चुकी है, तो काफी सारे लोग तो जो पहले मूव हुए थे वो लोग अभी एग्जिस्ट भी नहीं करते होंगे। तो यूरोप ऐसा चाहता है स्पेसिफिकली ब्रिटेन की आप लोग यहाँ से चले जाए, अपने देश वापस चले जाए, और उनके लिए सिचुएशन ये है वो लोग अपने वापस जाएंगे तो अपने देश में भी किस तरह से सिटीजनशिप बोलेंगे कि हम यहाँ को बिलोंग करते थे। तो ये जो इलीगल माइग्रेशंस के लिए ये लोगों ने अभी आंखें खोली है, तो अपना इंडस्ट्रियलाइज इंडस्ट्रियलाइजेशन उन्होंने कर लिया, बाद में जो अटेंशन उन लोगों को देना चाहिए था उन लोगों के ऊपर वो रोक नहीं, और जो अभी जो बात कर रहे हो एकदम से वायोलेशन वाली बात है और एकदम इनजेन्युइन बात कर रहे हैं। पहले देखे तो आप देखें सोवियत यूनियन जिस तरह पे था, तो वहां से भी काफी यूएसएसआर से भी काफी सारे लोग वेस्टर्न यूरोपियन कंट्रीज से भी काफी सारे लोग यहाँ पे चीपर लेबर, लेबर अफोर्ड कर सकता था ब्रिटेन, तो वहाँ पे काफी सारे लोग यहाँ पे हुए थे। इसके अलावा जो दो मेन पॉलिटिकल पार्टी है ब्रिटेन की, तो यहाँ पे उन लोगों ने जो काफी सारा दुख झेलना पड़ा है और उन लोगों को काफी पॉलिटिक्स के अंदर उबड़ खाबड़ देखने को मिली, रेजिग्नेशंस भी देने पड़े कि जो यूरोपियन यूनियन के माइग्रेंट्स है 2016 के रेफरेंडम के, तो वहां पे डायनामिक क्लोजर देखने को मिला है इंटीग्रेशन के अंदर। इसके अलावा पॉलिटिकल चेंजेस तो ये, और जो उन्होंने अभी नई पॉलिसी बनाई है कि वहां के इमिग्रेंट्स जो स्पेसिफिकली विंडरस जनरेशन बोलते हैं नाइनटीन फोर्टीज वाली, तो उन लोगों से रेसिडेंशियल प्रूफ और सिटीजनशिप का जो प्रूफ मांगा है और बोला है कि अगर आपके पास ये नहीं है तो आप अपने कंट्री वापस चले जाए जहां कहीं से भी आप आए हो और जितने पुराने समय पहले आप आए हो। तो यहाँ पे ये एक बहुत ही नेगेटिव स्टेप्स देखने को मिलते हैं ब्रिटेन की गवर्नमेंट के द्वारा। तो ये आर्टिकल के अंदर ये सारी चीजें दिखाई गई है कि क्या विंडरस जनरेशन क्या सफर कर रही है हाल के ब्रिटेन के अंदर, स्पेसिफिकली जो कैरेबियन आइलैंड्स है और जो फॉर्मर सोवियत स्टेट्स है वहां के लोग जो चीपर लेबर थे और वहां के लेबर वर्क की तलाश के अंदर ब्रिटेन गए थे, तो अभी क्या वो सफर आउट कर रहे हैं। दूसरा जो आर्टिकल है जो काफी डिस्कसेबल वो है कार्ल मार्क्स के ऊपर। तो यहाँ पे टू हंड्रेड एनिवर्सरी है, दो सौ साल हो गए कार्ल मार्क्स के, तो उन्होंने दो बुक्स लिखी थी, उनमें से जो तो दास कैपिटल थी वो काफी फेमस थी। इसके अलावा वो माने जाते थे leading spirit of International Working Man Association was also known as the First International. तो यहाँ पे कार्ल मार्क्स एक कम्युनलिस्ट माने जाते थे जो एकदम से भगवान के अंदर विश्वास नहीं करते थे। लेबर्स के लिए उनके दिल में काफी जगह थी, वो चाहते थे कि लेबर्स के हाथ में पावर्स हो, वो आइडियल अपनी सोसाइटी अपने हिसाब से तैयार कर सके। तो ऐसा वो बोलते थे कि एक राम राज्य एक ऐसी सोसाइटी होगी, तो यहाँ पे जो टोटल, अ, टोटलिटेरियन रिजाइम होगा वो होगा मार्क्स के अनुसंधान से किस तरह से होगा, जो कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो होगा उसको डिस्क्राइब करने के लिए उन्होंने बुक लिखी थी दास कैपिटल, जिसको थ्री वॉल्यूम्स के अंदर बांटा गया था। वो फन फैक्ट के अंदर आपने ब-, हमने आपको बताया कि किस तरह से थ्री वॉल्यूम्स यहाँ पे थे। इसके अलावा जो तीन बड़े नाम थे कार्ल मार्क्स के टाइम पीरियड के अंदर वो थे ऑस्कर वाइल्ड, वोल्टारी और इसके अलावा रेमंड अरोन। तो यहाँ पे क्या बोलते हैं उन लोगों के फेमस कोट्स हम आपके लिए लेके आए हैं। ऑस्कर वाइल्ड कहते हैं idea that is not An idea that is not dangerous is unworthy for being called an idea at all. जो आइडिया डेंजरस नहीं है उसको आइडिया बोलने, बोलना ही नहीं चाहिए, उसकी वैल्यू ही नहीं है अगर वो आइडिया डेंजरस नहीं है तो। उसके अलावा जो वोल्टायर थे वो कहते थे those who can make you believe absurdities can make you commit atrocities. जो आपको नीचा सोचते हैं, समझते हैं, मानते हैं तो वो आपके ऊपर एट्रोसिटीज जरूर से करेंगे। इसके अलावा जो रेमंड एरोन है वो कहते हैं It is really no more difficult to present Marx's leading idea that those of Montesquieu, Montesquieu. If only where there were not so many billions of Marxists, there would be no question at all about the Marx leading ideas are or what is central to his thoughts.
तो काफी सारे लोगों ने अभी तक टाइम पीरियड में आप देखें तो कई सारी जगहों पे मार्क्स, सारी कम्युनिस्ट पार्टीज जो है हमारे देश के अंदर हो या फिर वियतनाम जैसे कंट्रीज हो, तो काफी सारी पार्टीज, पॉलिटिकल पार्टीज और कम्युनिस्ट सरकारें जहाँ पे चलती है वो लोग मार्क्स को अपने आइडल मानते हैं। तो यहाँ पे मार्क्स ने काफी सारी स्ट्रेटेजीज, थियरीज दी है, काफी सारे मुद्दे ऐसे कहे हैं कि भाई जो देश के अंदर धर्म होता है वो धर्म एक तरह से ड्रग होता है, वहां के लोगों को ऐसी बातों पर बिलीव करवाना। मार्क्स से पहले भी काफी कम्युनिस्ट राइटर्स आए, फिलोसोफर आए, इकोनॉमिस्ट आए, तो उन्होंने काफी अलग-अलग मुद्दे दिए थे। तो यहाँ पे एक चीज ऐसी बोली जाती है कि जो मार्क्स का मार्क्सिज्म है उसको आज भी तीन दशकों के बाद जो सोवियत एम्पायर का जो फॉल डाउन हुआ उसके बाद भी जो क्रूअल एट्रोसिटीज वहां पे देखने को मिली है, तो उसका जो ब्लेम जाता है वो फिर से मार्क्स के ऊपर ही जाता है। इसके अलावा मार्क्स ऐसे, ऐसे फिलोसोफर थे जो ह्यूमन बीइंग के ऊपर सबसे ज्यादा फोकस करते थे। ह्यूमन बीइंग की जो हिस्ट्री है उनको देखने के बाद वो जो सफर करते हैं तो उनके लिए सबसे ज्यादा दया रखते थे। अपने दिल के अंदर वो सोचते थे कि वर्कर्स के लिए सबसे ज्यादा अच्छी चीजें हम क्या कर सकते हैं, उस तरह की हमें सोसाइटी जनरेट करनी चाहिए। इसके अलावा जो हेजल थे उनके जो आइडियाज थे टोटल सिस्टम और dominated by the universal law of social transformation in the history, तो वो उनसे काफी प्रभावित थे हेंजेलियन, हेंगेलियन आइडिया से। तो मार्क्स एक अपने आप में एक अलग ही किरदार थे जो अपनी जो उन्होंने एक रचना की थी मार्क्सिज्म जिसे कहते हैं, एक, एक युग चला है मा-, मार्क्स का, और आज भी कहीं ना कहीं कई देशों के अंदर अलग-अलग जगहों पे लीड नहीं कर रहे तो कोई बात नहीं, लेकिन उनकी आइडियोलॉजी, उनकी जो विचारधारा थी वो आज भी कायम है। कई जगहों पे उनको ब्लेम किया जाता है। ये यहाँ पे कहते हैं कि आज भी अगर तीन दशक से भी ज्यादा का समय हो गया है, लेकिन जो सोशल, जो सोवियत यूनियन के अंदर जो भी आपने चेंजेस देखने को मिले वो सारे के सारे ब्लेम किए जाते हैं मार्क्स के ऊपर। इसके अलावा जो क्रूअल एट्रोसिटी है, जैसे कि गुलग्स, यानी कि लोगों को मजदूर बना, बना के उनसे जबरदस्ती काम करवाना। इसके अलावा ग्रेट पुर्जिस, तो यहाँ पे अगर कोई इंसान, कोई ग्रुप अगर लीडर के विरोध में कुछ कहता है या करता है या उसकी जो दी गई सूचना है उनका फॉलो नहीं करता है तो उनको पकड़ के मार देना। इसके अलावा जो खमीर रग है, जो पॉल पोट जो डिक्टेटर था उनके ऊपर ये बात है। इसके अलावा रेप ऑफ बर्लिन की जब यूएसएसआर ने जर्मनी के ऊपर कब्जा कर लिया तो वहां पे उनकी लेडीज के ऊपर क्या-क्या आपदाएं आई, तो इन सारी चीजों के लिए वर्ल्ड के अंदर एक ही नाम मिलता है मार्क्स। मार्क्स के ऊपर ये सारे ब्लेम्स आते हैं, लेकिन रियलिटी के अंदर ये चीज नहीं है। जो स्टैनिलिस्ट गुल-, अ, गुलग्स थे, इसके अलावा जो kill fields of Pol Pot in Cambodia थे, इसके अलावा वो सारी चीजें एकदम से प्योर नॉनसेंस बातें बोली जाती है। इसके अलावा उसके ऊपर कोई डाउट नहीं है कि जो फर्स्ट विक्टिम थे स्टेलिन, पोल पॉट और वहाँ के जो कम्युनिस्ट डिक्टेटर थे, तो वहाँ पे वो उनकी आइडियोलॉजी थी कि जो मार्क्स ने जो बातें कही है, जो उनकी विचार शैली थी, जो उसके आइडियाज थे, तो उन्होंने वहाँ से वही कुछ लिया जो उनके लिए हेल्पफुल था। एक तरह से बोलते हैं कि जो सेल्फिशनेस है उन्होंने वही चीजें वहाँ पे एक्सेप्ट की। इसके अलावा मार्क्स तो ऐसा सोचते थे कि एक, एक ऐसी कम्युनलिस्ट सोसाइटी हो कि जिसके अंदर हर बंदा कंधे से कंधा मिलाकर चले, और ऐसी आइडियोलॉजी सिर्फ मार्क्स ने, इवन लेनिन भी रखते थे कि हर, हर इंडिविजुअल का मटीरियलिस्टिक हिस्टोरिस्टिक फिलोसॉफी को देखने के बाद रिवोल्यूशनरी जो एक आप कह सकते हैं कि अलग ही दुनिया से वो लोग सोचते थे। जो वो एक लोग जो, जो मेनी केसेस के अंदर ऐसा देखा गया है कि जो थर्मोडायनामिक्स ऑफ टेरर की भी वो लोग बात करते थे कि हर इंसान को डेवलप करना है हमें और ऐसी सोसाइटी चाहिए जिसके अंदर कोई सफर ना करता हो, कोई स्ट्रगल ना करता हो, और जो स्पेसिफिकली जो हर जगह पे इकोनॉमी अगर बात करती है कि हर जगह पे धर्म नहीं होता, भगवान नहीं होते, इकोनॉमी हर काम के पीछे का एक मेन पॉइंट होता है। तो मार्क्स का ऐसा मानना था कि इकोनॉमी का जो कोर पार्ट है वो निकल के आता है लेबर और वर्कर्स से, क्योंकि वो जो कोर पार्ट वर्किंग पार्ट है वो लोग वो अदा करते हैं और बाद में वो ऊपर जाके जाके जो बड़े लोग हैं, जो मालिक वगैरह लोग हैं, वो लोग उसे बेच के पैसा जनरेट करते हैं। तो उन लोगों को सबसे ज्यादा, अ, इंपॉर्टेंस दिया जाना चाहिए। तो मार्क्स के रिवोल्यूशनरी जैसे कि माने जाते हैं लेनिन, स्टालिन, माओ, कैस्ट्रो वगैरह लोग, तो ये उन्हीं आइडियोलॉजी के ऊपर बिलोंग करते थे और ये लोग बेस्ट माने जाते हैं रिवोल्यूशंस और ब्यूरोक्रेटिक पावर्स के लिए, क्योंकि उन्होंने मार्क्स में से काफी सारी पॉजिटिव चीजें, चीजें भी ली। और इसके अलावा रशियन जो रिवोल्यूशन हुआ उसका भी एक और रीजन मार्क्स की आइडियोलॉजी है। इसके अलावा जो 1917 के अंदर जो माइथोलॉजिकल करिश्मा छाया था लेनिन का, उसके बाद आए स्टेनी-, स्टालिन, तो वहाँ पे उनका करिश्मा छाया। तो यहाँ पे जो कम्युनिस्ट पार्टी है तो विश्व ने, विश्व ने काफी सारी चीजें मार्क्स से एक्सेप्ट की, मार्क्स की फिलोसॉफी से कुछ ना कुछ सीखे हैं, इकोनॉमी भी किस तरह से ग्रो कर सकते हैं, किस तरह से बिल्डअप कर सकते हैं। और इन्हीं कारणों के कारण जो विश्व के अंदर पाँच बड़े फिलोसोफर्स इकोनॉमिस्ट माने जाते हैं, जैसे कि कांट है, सेलिंग है, फिच है, इसके अलावा हेजल है, तो इन लोगों की कैटेगरी के अंदर मार्क्स का नाम यहाँ पे इंक्लूड किया जाता है कि विश्व के ऐसे पाँच जाने माने लोगों के बीच में मार्क्स को स्थान मिलता है। पैंथोस एक तरह से भगवान के रूप में पूजे जाते हैं कि जो फिलोसोफर्स की कैटेगरी के अंदर जो सबसे ऊँचे पायदान पर पहुँचे। तो मार्क्स के जो कोर फंडामेंटल पाँच ऐसे आइडियाज थे उसके ऊपर हम नजर डाल लेते कि मार्क्स, मार्क्स किस तरह से सोचते थे कि जो पहली जो चीज है वो कहते हैं कि क्लास स्ट्रगल। तो यहाँ पे मार्क्स का ऐसा मानना है कि सबसे बड़ी जो सोसाइटी के अंदर प्रिवेल करने वाली समस्या है वो ये है कि जो रूलिंग क्लास है और जो लेबर क्लास है उसके बीच में है। जो रूल करते हैं वो लोग बड़े लोग होते हैं और वो रूल करते हैं लेबर क्लास के ऊपर, जो काम करते हैं फैक्ट्री वगैरह में, फार्म्स में, माइंस में, जो वर्किंग क्लास होते हैं और जो आज्ञाओं का पालन करने वाला एक वर्ग होता है कि अगर आदेश दे दिया तो आपको उसको फॉलो करना है, ऑर्डर का आपको रिजल्ट लाके देना है। तो इस तरह के जो लेबर वर्कर्स है उसको और उसको जो रूल करने वाले लोग हैं, यहाँ पे जो ह्यूमैनिटी के नजर नजरिए से देखें तो जो अप्स एंड डाउन्स देखने को मिलते हैं, यहाँ पे सबसे पहली चीज ये है कि क्लास स्ट्रगल। तो यहाँ पे पहला पॉइंट उनका ये है। दूसरा जो पॉइंट है वो है डिक्टेटरशिप ऑफ द प्रोलेटेरिएट प्रोलेटेरिएट्स। तो यहाँ पे जो आइडिया है वो ये टॉइन कॉइन होता है सबसे पहले जोसेफ वाइंडेमर के बाद और उसके बाद अडॉप्ट करते हैं मार्क्स और एंजल्स। वो कहते हैं कि जो वर्किंग क्लास है उनके पास एक पावर होना चाहिए, कुछ पॉलिटिकल पावर्स उनके पास होने चाहिए ताकि जो समस्याएँ हैं उनके साथ वो उसके ऊपर से कुछ ना कुछ सॉल्यूशन निकाल सके और उनके हाथ में पावर आया तो उन सॉल्यूशंस जो लेके आएँगे वो सबके लिए और आने वाली जो भी वर्किंग क्लास की जो ग्रुप है, जो सोसाइटी है, उनके लिए कुछ बेनिफिशियल डिसीजंस वो लेके आ सकते हैं। क्योंकि जो डिक्टेटरशिप होती है उसमें एक इंसान अपनी मर्जी का जो भी उनका गोल होता है उनको एकम्प्लिश करने के लिए काफी सारे लोगों की विश, डिजायर, नीड, डिमांड को ध्यान में ना रखते हुए सिर्फ अपने विजन को और अपने गोल को ध्यान में रखते हुए दूसरों की समस्याओं को कभी नहीं देखता। तो जो सोशलिस्ट रिवॉल्यूशन चाहिए वो चाहिए तो वो पॉजिटिवली आ सकता है कि अगर वर्किंग क्लास के हाथ में पॉलिटिकल पावर आएगा और डिक्टेटरशिप एक तरह से खत्म होगी तो वो लोग जो नीचे से आए हैं उनको पता चलेगा कि हमने किन समस्याओं का सामना किया है, तो उन समस्याओं को वो सॉल्व आउट कर सकते हैं और हर किसी के लिए एक बेनिफिशियल सोसाइटी में एनवायरनमेंट डेवलप कर सकते हैं। तीसरा जो उनका मुद्दा है जिसके लिए वो सबसे ज्यादा जाने और माने जाते हैं वो है कम्युनिज्म। तो मार्क्स और ईगल ने मैनिफेस्टो लिखा है कम्युनिस्ट पार्टी का 1848 के अंदर, manifesto of the communist party. तो वहां पे उन्होंने उन्होंने काफी सारी चीजें बोली है। जो रिवॉल्यूशन हमने देखने देखा है यूरोप के अंदर, यूएसएसआर के अंदर, पॉलिटिकल जो हमने रिवॉल्यूशंस देखे हैं कि वर्कर्स के हाथ में पावर्स आए हैं, एबोलिशन ऑफ प्राइवेट प्रॉपर्टीज देखने को मिले, eventual establishment of classless and stateless communist society हमें देखी है। तो ये सारी चीजें हैं उनके जो मैनिफेस्टो है कम्युनिस्ट पार्टी के, उन्हीं की बदौलत ये सारी चीजें हैं। तो मार्क्स की थियरी ऐसा बोलती है कि historical materialism society passes through six stages. तो यहाँ पे जो उनकी हिस्टोरिकल मटेरियलिज्म है, सोसाइटी छह चीजों से गुजरती है। एक होती है प्रिमिटिव कम्युनिज्म, एक होती है स्लेव सोसाइटी कि उनके अंदर जैसे हमने बात की मजदूर होते हैं, एक होते हैं जो संघवाद होता है, फ्यूडलिज्म, इसके अलावा कैपिटलिज्म जिसके अंदर गवर्नमेंट इन्वेंशन लीस्ट होता है, दूसरा होता है सोशलिज्म जिसके अंदर गवर्नमेंट का इंटरवेंशन सबसे ज्यादा होता है, और एक होता है फाइनली ग्लोबल स्टेटनेट कम्युनिज्म। तो ये चाहते हैं कि ऐसा एनवायरनमेंट हो जिसमें क्लासलेस और स्टेटलेस कम्युनिस्ट सोसाइटी हो, ताकि हर एक इंडिविजुअल को इक्वल नजरिए से देखा जा सके और जो सबसे ज्यादा सप्रेस्ड ग्रुप है सोसाइटी के अंदर वर्किंग क्लास का, तो उन लोगों के लिए एक ऐसा एनवायरनमेंट बनाया जा सके जो सबके लिए बेनिफिशियल और जो सबसे ज्यादा सफर करते हैं उनके लिए कुछ अच्छी चीजें यहाँ पे बिल्टअप हो सके। उसके बाद जो फोर्थ पॉइंट है, उनकी जो कोर आइडिया strategy है उसके अंदर ये है कि इंटरनेशनलिज्म, यहाँ पे बोलते हैं workers of the world unite, सारे विश्व के जो भी वर्कर्स है जो वर्किंग कैटेगरी के अंदर काम करते हैं, लेबर फोर्स है, फार्मर्स है, माइन के अंदर काम करने वाले, फैक्ट्री के अंदर काम करने वाले, जो किसी की आज्ञा का पालन करके काम करने वाले हो, उन लोगों को कोई एक यूनिवर्सली एक ऐसा माहौल होना चाहिए कि उन लोगों को एक साथ यूनाइट किया जा सके और हर जगह पे उनकी जो समस्या है उनको सुन के एक, एक इंटरनेशनली कुछ रूल्स बनाए जाए, इंटरनेशनली कुछ ऐसे रिजल्ट्स देखने को मिले ताकि उन लोगों की समस्याओं का समाधान देखने को मिले। तो ऐसा एक टाइम पीरियड था जब सोवियत का इंटरनेशनलिज्म हमने देखा था कि उस टाइम पे ऐसी चीजें हमें देखने को मिली थी। तो यहाँ पे कुछ ऐसे छोटे-छोटे कंट्रीज है जैसे कि, अ, यूएसएसआर के अंदर कम्युनलिज्म हमने देखा था, तो यहाँ पे ऐसी थोड़ी बहुत चीजें देखने को मिली थी। वियतनाम के अंदर, क्यूबा के अंदर, इसके अलावा जो कंबोडियन एफएआरसी और जो कुर्दिश पार्टी है, वर्कर्स पार्टी पीकेके, और जो एंटी ग्लोबलाइजेशन मूवमेंट्स है, वहां पे ऐसी चीजें देखने को मिली है कि जो समस्याएं होती है वर्कर्स की वो एक त-, एक तरह से वर्ल्ड यूनाइट हुआ है वहां पे, और काफी सारे मुद्दों को पॉलिटिकल स्ट्रक्चर देने के बाद जो नेशनल बॉर्डर्स को हटा के जो एक आइडियल वे के अंदर सॉल्यूशन लाया जा सकता है, तो यहाँ पे ये सारी चीजें देखने को मिलती है। और जो एक बात लास्ट में बोलते हैं मार्क्स, वो ये है कि ओपियम ऑफ द पीपल, तो लोगों का जो ड्रग है, ओपियम है, वो ये है कि उनका जो धर्म है, उनका जो रिलीजन है, वो उनका ओपियम है। वहीं से उनको एक्सप्लॉइट भी किया जा सकता है, उनको पेन भी दिया जा सकता है, उनका शोषण भी किया जा सकता है। तो धर्म के नाम पे उनको जिस तरह से रूल किया जाता है, उनको सप्रेस किया जाता है, तो उन चीजों को रोकना चाहिए, क्योंकि धर्म ऐसी बाधा नहीं होनी चाहिए जिसके ऊपर से लोग सफर करें या फिर, अ, इकोनॉमिकली या फिर एक ऐसे भी कोई भी एंगल से उन लोगों का, अ, किसी भी तरह से एक्सप्लोइटेशन नहीं होना चाहिए, सप्रेशन नहीं होना चाहिए उनके ऊपर, ना तो पेन आना चाहिए ना मिजरी, कि एक प्लीजेंट इल्यूजन दिखाने के बाद आप उनका एडवांटेज ना ले। तो धर्म से लोगों को एक तरह से दूर रखे। और जो कम्युनलिस्ट आइडियोलॉजी है उसका जो कोर पार्ट है वो ये है कि सबसे नीचे, सबसे सफ़र करने वाले जो लोग होते हैं उनके हाथ में पॉलिटिकल पावर्स होने चाहिए ताकि वो लोग ऐसा एनवायरनमेंट बिल्डअप कर सके जो सबके लिए हेल्पफुल और बेनिफिशियल हो। तो ये सारी बातें आज के इस एडिटोरियल के अंदर आज के लिए जो वोकेबलरीज हम आपके लिए लेके आए हैं वो ये है। आप यहाँ पे चा, चाहे तो वीडियो को पॉज करके या फिर स्क्रीनशॉट लेके नोट डाउन कर सकते हैं। आप अपनी राइटिंग स्किल को इसे इन्हेंस कर सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और जो फन फैक्ट वाली स्लाइड में क्वेश्चन पूछा है उसका आंसर भी आप ज़रूर दें। और आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन प्राप्त करने के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आने वाले वीडियोस की सारी नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके। थैंक यू दोस्तों, जय हिंद, भारत माता की जय।